आउज बिल्लाहिमिन शैतान रोचीन बिस्मिल्लाहित रुख्वान रहीन असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ मुसीन दफा और आप लोग देख रहे हैं 24 आर 7 टीचर्ज आनलाइन दोस्तों कलाफ चल रही है हमारी बिस्निस फाइनेंस की और आज उस सीरीज का हमारा दूसरा लेक्चर है दोस्तों आज की कलाफ शुरू करने से पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि हमने अपनी पिछली कलाफ के अंदर क्या चीज़ें कवर अप की थी और क्या चीज़ें पढ़ी थी दोस्तों हमने अपनी पिछली कलाफ से एक नया सब्जेक्ट बिस्निस फाइनेंस शुरू किया था और मैंने आपको बताया था कि Business Finance is a combination of two words Business and Finance दोस्तों हमने ये देखा था कि Business क्या होता है और Finance क्या होता है उसके साथ ही हम लोगों ने ये भी देखा कि अगर हम इन दो words Business और Finance को इकठा जब मिलाते हैं तो उससे क्या मुराद है उसके साथ ही हम लोगों ने ये भी study किया था कि हम लोग Business Finance का subject क्यूं पढ़ रहे हैं दोस्तों ये तो थी हमारी पिछली class दोस्तों आज की class में हम लोग बात करने वाले हैं Financial Manager के हवाले से जो हमारे Business Finance से जितने भी related किसम के defiant होते हैं वो हमारा Financial Manager करता है दोस्तों हम देखेंगे capital budgeting क्या होती है उसके साथ ही हम लोग ये भी देखेंगे कि capital structure से क्या मुराद है और कोई भी company या कोई भी organization कैसे अपने working capital को manage करती है तो चलिए हम लोग आज की class का पहला topic Financial Manager को देखते हैं Financial Manager is the person who is responsible for taking the financial defiant of the company के Financial Manager वो आदमी है जो किसी भी company के financial defiant लेता है उन financial defiant में कौन-कौन फे financial defiant शामिल है उन में capital budgeting है, उन में capital structure है, उन में working capital management के defiant शामिल है अब बारी-बारी हम लोग इन तीनों को capital budgeting को, capital structure को और working capital management को देखेंगे दोस्तो, capital budgeting से मुराद क्या है थ्रू दा फर्म कैपिटलाइजेशन फेट्रेक्चर दोस्तो, capital budgeting से मुराद ये है कि company इसमें ये तै करती है कि उन्होंने long term investment कहां करनी है आया कि company ने कोई new machinery पर चेव करनी है आया company ने कोई नया plant लगाना है या कोई new product launch करनी है दोस्तो, capital budgeting के अंदर हमारे पाफ कोई 5 different techniques है जो हम throughout this course learn करेंगे उसमें पहले number पे हमारे पाफ profitability index है उसके बाद हमारे पाफ payback period है जो हमें ये बताएगा कि how much time required to recover the investment कि हमें कितना time लगेगा उस investment को recover करने में उसके बाद हमारे पाफ NPV है NPV represents the net present value of that project or if it which the business have perceived during the financial year उससे हमें net present value का पता चलता है उसके बाद हमारे पाफ IRR है internal rate of return which tells us जो हमें बताता है कि कौन सी एक ऐसी percentage है देखता है कि हमने किस project के अंदर invest करना है या हमने कोई नया business start करना है या हमने कोई new machinery purchase करनी है या हमने कोई नया plant लगाना है या हमने अपनी उसी product line के अंदर कोई नई product का इजाफा करना है ये सारे टिफियन जो है capital budgeting के अंदर आते है और that will be taken by the financial manager जो हमारा financial manager लेता है the second point of our today's session is the capital structure अब capital structure क्या होता है capital structure is a particular distribution of debt and equity capital structure से मुराद हमारी debt या equity है debt makes up the finance of the company जो हमारी उस company का finance मनाते है अब debt क्या है equity क्या है debt is the portion which the company is borrowed from any financial institution like bank ऐसा portion जो कोई company जो है किसी bank वगारा से जो है loan की फूरत में लेती है that is known as debt वो कर्ज होता है और company ने वापस return करना होता है equity क्या है equity is the portion वो portion है जो business owner अपनी pocket फे या by issuing share वो उसके अंदर invest करता है यहां पे लिखा भी हुआ है debt comes in the form of bonds issues are loans के debt जो है जो कर्ज होता है उस company का वो या तो bond issue करके raise किया जाते है या फिर company जो है किसी company फे loan भी ले सकती है and the second point is equity equity क्या है equity may come in the form of share or stock or retain earning के company जो है वो share भी issue करती है या फिर कोई stock issue करती है या जो उनकी retain earning होती है उसको हम equity कहते हैं अब यहां पे आपको एक picture नज़र आ रही है और यह company की balance sheet की है एक file पे efforts नज़र आ रहे हैं आपको total और दो फ्री file पे company की जो liability वालिफाइड है वो combination है debt और equity का और that will make the capital for structure of that company यह दोनों चीज़े मिलके जो है उस company का capital for structure बनाती है दोस्तो capital जो हमारा for structure है उसका decision भी no doubt के financial manager ही करता है अब देखें जो हमारी assets वालिफाइड है उसके इंदर हमारे पास current liabilities होती current assets होते हैं और हमारे पास fixed effort होते हैं अब जो हमारे fixed effort है उसमें tangible और intangible दोनों हैं वो financial manager का काम होता है जो हमने capital budgeting के अंदर defiant करना है के हमने कोई new machinery खरीदनी है new plant खरीदना है वो हमारे fixed effort के अंदर fall करते हैं उसके बाद जो हमारी liabilities वाली side है उसके अंदर भी हमारे पास दो किसम की liabilities है the first one is the current liabilities and the second one is the long time liabilities अब जो हमारी current liabilities है उनको छोड़के the second one is the long time liabilities वो हमारे debt के अंदर आती है उसके बाद हमारे पास shareholder equity है तो ये हमारे पास basically complete future है capital future है उस company का ideally जो एक ideal capital structure तसवर किया जाता है किसी भी company का वो ये तसवर किया जाता है कि 30% उसके अंदर equity का portion होना चाहिए it means कि you should invest 30% from your pocket then you will be able to raise the funds of 70% from any other financial institution 30% जो है उसमें आपका अपना होना चाहिए और 70% जो है वो आप किसी bank से loan वगरा लेकर कोई एक नया business शुरू कर सकते हो इसको हम ideal capital structure कहते हैं दोस्तो इसके बाद आज की class के अंदर हम लोगों ने जो तीसरा topic था वो ये था networking capital अब networking capital क्या होता है working capital ये होता है networking capital is the capital which companies maintain to meet their day-to-day expenses के working capital से मुराद या networking working capital से मुराद आपका वो सर्माया है जिससे आपके company के day-to-day expense means to say के आपके utility bills हैं आपके administrative expenses हैं आपके selling expenses हैं जो daily basis के उपर अकर हो रहे हैं that will be managed through the networking capital of that company और ये networking capital management का decision भी जो है ये हमारा financial manager ही करता है अब networking capital कैसे calculate किया जाता है net working capital हमारा calculate किया जाता है current efforts के जरिए और current liabilities के जरिए which we have been seen in our previous slide जो मैंने आपको previous slide के उपर दिखा है capital जब हम structure की बात कर रहे थे उस वकत तो the difference between the current efforts and the current liabilities is known as working capital के जो इनका फर्क होता है वो हमारे पाफ जो है current liabilities और current efforts का वो हमारे पाफ networking capital होता है और networking capital के through ही जो है company अपने day-to-day expenses को meet करती है और यह जो networking capital management का decision है यह भी सारे हमारे financial manager करता है आज की class के अंदर दोस्तों हमने यही देखा कि what is meant by financial manager कि financial manager का क्या मतलब है या वो कौन होता है company के अंदर और साथ ही हमने यह देखा कि कौन से asset decision है जो हमारा financial manager लेता है उसमें हमने सबसे पहले जो है वो capital budgeting के हवाले से देखा फिर capital structure के हवाले से देखा और फिर आखिर में हमने capital management के हवाले से देखा तो दोस्तो हम quickly summarize कर लेते हैं कि आज की class के अंदर हमने क्या पढ़ रहा है दोस्तो आज की class के अंदर हमने financial manager को देखा capital budgeting को देखा capital structure को देखा और capital management को देखा और यह सारे जो decision है that is related to the financial manager and taken by financial manager दोस्तो आज की class हम यहीं खत्म करेंगे मुझे उमीद है आप लोगों को मेरी वीडियो business finance के हवाले से पसंद आ रही होंगी हम इस course के अंदर मजीद और in-depth में capital budgeting, capital structure और working capital के हवाले से बात अभी हमारी खत्म नहीं हुई जारी रहेगी इसमें जो मैंने आपको different techniques बताई है capital budgeting के हवाले से जिसमें payback period, IRR या NPV है वो हम within detail पढ़ेंगे दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हैं तो आप उन्हें like किजिए, अपने दोस्तों के साथ share किजिए जिनका ये subject है business finance और मेरा channel 24R7 teachers online subscribe किजिए ताके मेरा हर आने वाला lecture आप लोगों तक पहुंच सके और आप उससे सीख सके दोस्तों मिलते हैं अगली business finance की class में उस वक्त तक के लिए मौफिन भाई को इजावत दीजिए ठैंकी बरी मच्छ दोस्तों, अलाहाफिज